नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हिस्ट्री की प्रीवियस क्लास में हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे थे और आज की क्लास में हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में पहला क्वेश्चन। दोस्तों, पहला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वमान्य तिथि क्या थी? दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वमान्य तिथि क्या थी? तो हमने आपको बताया था दोस्तों कि 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व ये सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वमान्य तिथि थी। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के मुख्य निवासी थे। दोस्तों, सिंधु सभ्यता के मुख्य निवासी थे, तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा द्रविड़ एवं भूमध्य सागरी। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता थी। दोस्तों, सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता हमारी कैसी सभ्यता थी? तो ये सभ्यता हमारी नगरीय सभ्यता थी। दोस्तों, सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता हमारी नगरीय सभ्यता थी। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कृषि का प्रथम उदाहरण कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो दोस्तों, कृषि का प्रथम उदाहरण मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है। दोस्तों, कृषि का प्रथम उदाहरण मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज किसने की थी? तो दोस्तों, भारत में पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज किसने की थी? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट ब्रूस फुट। दोस्तों, रॉबर्ट ब्रूस फुट ने पुरापाषाणकालीन औजारों की खोज की थी। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो दोस्तों, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो चावल था। और अगर हम लोग बात करें कि प्रमुख फसल कौन सी थी, तो दोस्तों प्रमुख फसल थी जौ और गेहूं। दोस्तों, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था चावल। और हड़प्पा सभ्यता में या सिंधु घाटी सभ्यता में प्रमुख फसलें कौन थी? तो दोस्तों ये थी जौ और गेहूं। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में मनुष्य संबंधी पहला प्रमाण कहाँ मिला? दोस्तों, भारत में मनुष्य संबंधी पहला प्रमाण कहाँ मिला? तो नर्मदा घाटी में मिला। नर्मदा घाटी में दोस्तों मनुष्य संबंधी पहला प्रमाण मिला। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? दोस्तों, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो तांबे का प्रयोग किया था, तांबे का प्रयोग किया था। और अगर दोस्तों बात करें कि सर्वाधिक प्रयोग सिंधु सभ्यता के लोगों ने किसका किया है, तो कांसे का किया है। सर्वाधिक प्रयोग कांसे का किया है। और जब किस सर्वप्रथम किसका प्रयोग किया था, तो तांबे का किया था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, कृषि का आविष्कार किस काल में हुआ? दोस्तों, कृषि का आविष्कार किस काल में हुआ? तो नवपाषाण काल में दोस्तों कृषि का आविष्कार हुआ। पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ था दोस्तों।
कृषि का आविष्कार, पहिए का आविष्कार, ये दोस्तों नवपाषाण काल में हुए। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल खोजे गए। तो दोस्तों कहाँ खोजे गए हैं स्वतंत्रता के बाद हड़प्पा सभ्यता के स्थल सर्वाधिक? तो गुजरात में खोजे गए हैं। और दोस्तों हमने आपको कल की क्लास में बताया था कि स्वतंत्रता के बाद सबसे पहला खोजा गया स्थल कौन सा था। तो दोस्तों सबसे पहला खोजा गया स्थल जो भारत में खोजा गया है स्वतंत्रता के बाद, तो वो था लोथल। लोथल आप लोग जानते हैं दोस्तों, ये गुजरात में ही है लोथल, और सर्वाधिक स्थल भी गुजरात में खोजे गए। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अग्निकुंड कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो दोस्तों अग्निकुंड कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो लोथल और कालीबंगा से। दोस्तों लोथल और कालीबंगा से अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु सभ्यता की लिपि क्या थी? तो दोस्तों सिंधु सभ्यता की लिपि क्या थी? तो भावचित्रात्मक थी। ऑप्शन में अज्ञात भी हो सकता है, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग दोस्तों लगाना कि ऑप्शन कैसे हैं। तो भावचित्रात्मक लिपि थी जिसे पढ़ा नहीं जा, जा सकता था दोस्तों, और अज्ञात भी दोस्तों ऑप्शन दिया जा सकता है, तो अज्ञात भी लगा सकते हैं आप लोग। उसके बाद सिंधु सभ्यता की लिपि थी भावचित्रात्मक दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा की मोहरों पर सर्वाधिक किस पशु का अंकन मिलता है? तो दोस्तों हड़प्पा की मोहरों पर सर्वाधिक किस पशु का अंकन मिलता है? तो एक श्रृंगी पशु का। दोस्तों एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता है हड़प्पा की मोहरों पर। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, नर्तकी की एक कांस्य निर्मित मूर्ति कहाँ से मिली है? दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में नर्तकी की एक कांस्य निर्मित मूर्ति मिली है, वो किस स्थल से मिली है? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो से मिली है। और दोस्तों अगर यहाँ पर क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि उर्वरता की देवी की मूर्ति कहाँ मिली है, दोस्तों उर्वरता की देवी की मूर्ति कहाँ मिली है? तो ये मिली है हड़प्पा में, हड़प्पा में मिली है दोस्तों। उर्वरता की देवी की मूर्ति मिली है हड़प्पा में। और नर्तकी की एक कांस्य निर्मित मूर्ति कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदड़ो में। उसके बाद दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चावल के प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? दोस्तों चावल के प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिले? तो लोथल से मिले हैं। और लोथल ये दोस्तों किस नदी के किनारे स्थित था? तो भोगवा नदी के किनारे स्थित था। और लोथल की खोज किसने की थी? तो रंगनाथ राव ने की थी। और दोस्तों चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से मिले हैं, अग्निकुंड के साक्ष्य लोथल से मिले हैं। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों मोस्ट इंपार्टेंट, सैंधव समाज या हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी? तो अभी हमने आपको बताया कि नगरीय सभ्यता थी और दोस्तों मातृ सत्तात्मक थी। दोस्तों मातृ सत्तात्मक सैंधव समाज था। ये अनुमान ऐसे लगाया जा सकता है कि नर्तकी की एक कांस्य निर्मित मूर्ति मिली, उर्वरता की देवी की मूर्ति मिली, इसीलिए ये दोस्तों मातृ सत्तात्मक होने के प्रमाण मिलते हैं कि सैंधव समाज हमारा मातृ सत्तात्मक था। उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, आग में पकी हुई मिट्टी को क्या कहा जाता था? दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में आग में पकी हुई मिट्टी को क्या कहा जाता था? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा टेराकोटा। टेराकोटा दोस्तों कहा जाता था आग में पकी हुई मिट्टी को। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण क्या था? दोस्तों सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण क्या था? तो बाढ़ था दोस्तों, बाढ़ था। बहुत ज्यादा ये दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी तो पर्दा प्रथा एवं वैश्याव्रत, ये दोनों दोस्तों प्रचलित थी सैंधव सभ्यता में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, स्वास्तिक चिन्ह देन है। दोस्तों स्वास्तिक चिन्ह जो हमारा है वो देन किसकी है? तो हड़प्पा सभ्यता की देन है दोस्तों ये स्वास्तिक चिन्ह। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा सभ्यता की वाणिज्यिक राजधानी थी। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की वाणिज्यिक राजधानी क्या थी? तो लोथल थी। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की वाणिज्यिक राजधानी क्या थी? तो लोथल। और दोस्तों ये लोथल कहाँ स्थित है? तो गुजरात में स्थित है दोस्तों लोथल। और ये हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाही शहर था। और चावल के सर्वप्रथम साक्ष्य भी लोथल से प्राप्त हुए हैं, अग्निकुंड के साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुए हैं दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हड़प्पा वासियों में दोस्तों तौल की इकाई संभवतः किस अनुपात में थी? दोस्तों हड़प्पा वासियों की तौल की इकाई संभवतः किस अनुपात में थी? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा सोलह के अनुपात में, सोलह के अनुपात में। दोस्तों बहुत ध्यान से पढ़ते चलेंगे, सभी एग्जामों की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और बहुत अच्छे क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत धीरे धीरे बहुत अच्छे से पढ़ते चलेंगे। उसके बाद हम लोग अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की राजधानी या जुड़वा राजधानी किसने कहा है? दोस्तों हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी किसने कहा है? तो दोस्तों एक इतिहासकार हैं पिगट, इन्होंने कहा है हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी। और हड़प्पा सभ्यता की वाणिज्यिक राजधानी क्या थी? तो लोथल थी दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के लो, लोगों के लिए विशेष पूजनीय था। दोस्तों सिंधु सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय क्या था? तो कुबड़ वाला सांड था दोस्तों, कुबड़ वाला सांड। और अभी हमने आपको बताया था कि हड़प्पा की मोहरों पर किसका अंकन मिलता है? तो एक श्रृंगी बैल का, एक श्रृंगी बैल का अंकन मिलता है हड़प्पा की मोहरों पर। और विशेष पूजनीय क्या था? तो कुबड़ वाला सांड। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में किसकी उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी? दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में किसकी उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी? तो मातृदेवी की उपासना जो थी वो सर्वाधिक प्रचलित थी। अभी हमने आपको बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता या सैंधव समाज जो हमारा था वो दोस्तों मात्र सत्तात्मक था। उसका रीजन नर्तकी की कांस्य मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, उर्वरता की देवी की मूर्ति हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त हुई है। और दोस्तों ये हमारा जो सबसे ज़्यादा सिंधु सभ्यता में उपासना किसकी सर्वाधिक प्रचलित थी? तो मातृ देवी थी। यही दोस्तों कुछ रीजन थे कि हमारा सैंधव समाज मातृ सत्तात्मक दिखता है। इसी, इन्हीं साक्ष्यों से पता चला कि ये हमारा सैंधव समाज मात्र सत्तात्मक रहा होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपार्टेंट, युग्म समाधियां कहाँ से मिली हैं? दोस्तों युग्म समाधियां कहाँ से मिली हैं? तो लोथल एवं कालीबंगा से मिली हैं। दोस्तों लोथल एवं कालीबंगा से युग्म समाधियां मिली हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? दोस्तों इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो हेरोडोटस। दोस्तों हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, मनुष्य द्वारा बनाया जाने वाला प्रथम औजार कौन सा था? दोस्तों मनुष्य द्वारा बनाया जाने वाला प्रथम औजार कौन सा था? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा कुल्हाड़ी। दोस्तों मनुष्य द्वारा बनाया जाने वाला प्रथम औजार कुल्हाड़ी था।
मनुष्य द्वारा सर्वप्रथम पालतू जानवर कौन सा था? तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा कुत्ता था दोस्तों। सर्वप्रथम पालतू जानवर कौन सा था? तो कुत्ता था। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, भारतीय पुरातत्व विभाग का अध्यक्ष सर्वप्रथम किसे बनाया गया? तो दोस्तों 1916 में भारतीय पुरातत्व विभाग का अध्यक्ष बनाया गया था डॉक्टर मार्शल को। डॉक्टर मार्शल को दोस्तों बनाया गया था भारतीय पुरातत्व विभाग का अध्यक्ष। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल कितना था? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल कितना था? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल था बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों कि हड़प्पा सभ्यता का आकार कैसा कैसा था? तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता का आकार कैसा था? तो आप लोग जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का आकार था त्रिभुजाकार। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा नगर तीन भागों में बांटा गया था? तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा नगर तीन भागों में बांटा गया था? तो धौलावीरा। दोस्तों धौलावीरा जो है ये तीन भागों में बटा हुआ था और ये भी दोस्तों गुजरात राज्य में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था? तो दोस्तों सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था मोहनजोदड़ो। सैंधव सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था मोहनजोदड़ो। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में सबसे बड़ा नगर कौन सा है? सैंधव सभ्यता का दोस्तों सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो था, जबकि भारत में दोस्तों सबसे बड़ा नगर है राखीगढ़ी। भारत में दोस्तों सबसे बड़ा नगर कौन सा है? अगर हमारे एग्जाम में पूछ दिया जाए कि भारत में सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा राखीगढ़ी। और अगर दोस्तों पूछ दिया जाए कि सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा था, तो मोहनजोदड़ो दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है, हड़प्पावासी किसकी बनी मोहरों का प्रयोग करते थे? तो दोस्तों हड़प्पावासी शैल खड़ी की बनी मोहरों का प्रयोग करते थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी थी? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी अन्नागार। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी अन्नागार। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों मोस्ट इंपार्टेंट, सिंध का नखलिस्तान किसे कहा जाता है? तो दोस्तों सिंध का नखलिस्तान कहा जाता है मोहनजोदड़ो को। सिंध का नखलिस्तान किसे कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो को कहा जाता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मोस्ट इंपार्टेंट है कि सिंधु सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल कौन सा था? तो दोस्तों ये मांडा जो जम्मू कश्मीर में स्थित है चिनाब नदी के किनारे। सिंधु सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल कौन सा है? तो दोस्तों मांडा जो जम्मू कश्मीर में स्थित है और दोस्तों ये चिनाब नदी के किनारे था। उसके बाद दोस्तों अगर दक्षिणी स्थल की बात करें तो दक्षिणी स्थल ये दोस्तों दाइमाबाद जो महाराष्ट्र में स्थित है और गोदावरी नदी के किनारे। उसके बाद दोस्तों पश्चिमी स्थल कौन सा था? तो ये सुतकांगेडोर था, ये बलूचिस्तान में वर्तमान में है दोस्तों और दास्क नदी के किनारे।
उसके बाद दोस्तों ये पूर्वी स्थल कौन सा था सिंधु घाटी सभ्यता का? तो पूर्वी स्थल था आलमगीरपुर मेरठ। ये दोस्तों हिंडन नदी के किनारे स्थित था। दोस्तों इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तरी स्थल कौन सा था, पूर्वी कौन सा था। तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूर्वी कौन सा स्थल, पूर्वी। पूर्वी कहाँ स्थित है? तो आलमगीरपुर मेरठ हिंडन नदी के किनारे। और दोस्तों आलमगीरपुर की खोज किसने की थी? तो यज्ञदत्त शर्मा ने। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु घाटी में मनुष्य के साथ कुत्ते को भी दफनाया गया। दोस्तों सिंधु घाटी में मनुष्य के साथ कुत्ते को भी दफनाया गया, कहाँ साक्ष्य मिले हैं, किस स्थल में साक्ष्य मिले हैं? तो रोपड़ में। रोपड़ में दोस्तों मनुष्य के साथ कुत्ते को भी दफनाया गया है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है, तांबे अथवा कांसे का एक रथ मिला है। तो दोस्तों तांबे अथवा कांसे का रथ कहाँ से मिला है? तो रंगपुर से मिला है, रंगपुर से मिला है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दोहरा जुता हुआ खेत कहाँ से मिला है? तो दोस्तों दोहरा जुता हुआ खेत कालीबंगा से मिला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, सभी एग्जामों में ये पूछा जाता है कि दोहरा जुता हुआ खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो कालीबंगा से मिले हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में वैदिक सभ्यता के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।